हेलो दोस्तों, वेलकम टू इलेक्ट्रॉनिक स्टडी। एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आज से हम स्टार्ट करने वाले हैं ज्यामिति यानी जियोमेट्री, और इसमें आज हम समझेंगे वो की पॉइंट्स या वो पार्ट्स इसके जो इसमें आते हैं, ज्यामिति के अंतर्गत आते हैं। तो पहला हमारा पॉइंट रहेगा बिंदु। बिंदु को बोलते हैं पॉइंट। ये भी दो प्रकार का होता है, संरेख बिंदु और असंरेख बिंदु। संरेख मतलब जिसका निश्चित कोई पॉइंट हो कि यह जो लाइन खींची गई या सेगमेंट खींची गई है वो यहाँ तक है, और जो अनिश्चित हो उसे असंरेख बिंदु कहते हैं। दूसरी चीज़ है रेखा, जिसे हम बोलते हैं लाइन। कई बिंदुओं से बनी एक सरल रेखा, यानी बहुत सारे बिंदुओं से मिलकर एक जो सीधी या सरल रेखा हम खींचते हैं उसे रेखा या लाइन कहते हैं। अब किरण किसे कहेंगे? किरण यानी होता है रे। तो देखिए, एक साइड जिसमें पॉइंट हो और दूसरी साइड रे यानी एरो हो, उसे हम आदि बिंदु किरण या रे कहते हैं। अब देखिए, इसमें जो पॉइंट है उसे कहते हैं आदि बिंदु। और सबसे मेन चीज़ याद रखिएगा, किरण जो है यह अनंत तक खींची जा सकती है, ठीक है ना। जिसमें भी एरो लगा है मतलब उसकी कोई निश्चित सीमा नहीं है। अब आता है रेखाखंड यानी लाइन सेगमेंट। इसकी लंबाई फिक्स होती है। देखिए, इसमें क्या होता है, दोनों साइड बिंदु होते हैं तो उनको एक फिक्स रहता है कि इसकी इतनी लंबाई है, ठीक है ना, उसे रेखाखंड कहते हैं। अब वक्र देखिए, वक्र को आप देख सकते हैं कुछ इस शेप में बना रहता है जिसे हम वक्र कहते हैं। अब रेखा युग्मों का वर्गीकरण किस आधार पर किया गया है वो समझ लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले समझते हैं हम समांतर रेखाएं। समान अंतर वाली रेखाएं जो एक दूसरे को कभी नहीं काटती। यहाँ पे आप देख सकते हैं एल और एम दो रेखाएं खींची गई हैं जो एक दूसरे के समानांतर हैं या समांतर हैं, जो कि कितने भी दूर तक खींची जाएं ये एक दूसरे को कभी नहीं काटेंगी। तो ये पॉइंट याद रखिएगा कि समांतर रेखाएं एक दूसरे को कभी नहीं काटती। दूसरा पॉइंट है प्रतिच्छेदी रेखाएं। जब दो रेखाएं एक दूसरे को केवल एक बिंदु पर काटें। यहाँ देखिए ये दो रेखाएं हैं और इनको ये काट कहाँ रही हैं, ओ बिंदु पर, तो ये हो जाएंगी प्रतिच्छेदी रेखाएं। ये सब आपको आगे जब हम क्वेश्चंस करेंगे उसमें बहुत काम आएंगे। तीसरा पॉइंट है समतापी रेखाएं। जब रेखाएं एक के ऊपर एक हों, इन्हें समांतर रेखाएं भी कह सकते हैं, या फिर सॉरी इन्हें समांतर रेखाएं इसलिए नहीं कह सकते क्योंकि ये एक दूसरे को काट रही हैं। ये पॉइंट थोड़ा मिस्टेक से लिख गया है। या जब दो रेखाओं के बीच की दूरी जीरो हो, देखिए ये रेखाएं एक के ऊपर एक हैं, इनके बीच की दूरी बिल्कुल जीरो है, तो इन्हें हम समतापी रेखाएं कहेंगे। तीसरी चौथी चीज़ है लंब रेखाएं। लंब का मतलब क्या है, एक रेखा पर दूसरी रेखा जब लंब हो। यहाँ देखिए एक जो एम रेखा है वो सीधी खींची गई है, उस पर लंब क्या है, एल, यानी एल लंब है एम पर, जिसे लंब रेखा कहेंगे। आगे समझते हैं संगामी रेखाएं। अब यहाँ पे आप देखिए एक बिंदु है, उस बिंदु से कई सारी रेखाएं A B C D E F G H I और जे, ये रेखाएं बाहर निकल रही हैं, यानी एक ही बिंदु से कई रेखाएं जब निकल निकलती हैं तो उन्हें हम संगामी रेखाएं कहते हैं।
अब हम पढ़ते हैं कोण यानी एंगल। तो कोण का अर्थ होता है घुमाव की माप, यानी कोई भी किसी सीधी रेखा पर कोई कोण बनाया गया है या कोई अन्य लाइन जोड़ी गई है तो उसके उस बिंदु से कितना घुमाव लिया है उसने, उसे उसका कोण कहेंगे। और इसके पूरे चक्कर में होते हैं 360 डिग्री, यानी 360 डिग्री का पूरा एक कोण बनता है। अब कोणों के कई प्रकार होते हैं, तो आइए उन्हें हम समझते हैं। पहला होता है शून्य कोण, यानी जो जीरो अंश का या जीरो डिग्री का बना रहता है उसे शून्य कोण कहते हैं। दूसरा होता है न्यून कोण। तो न्यून कोण में याद रखिएगा वह कोण जो जीरो डिग्री से तो बड़ा होगा लेकिन नब्बे डिग्री से छोटा होगा, वह न्यून कोण कहलाता है। समकोण, समकोण का मतलब होता है जब कोई कोण की माप नब्बे डिग्री दी गई हो, यानी फिक्स नब्बे अंश का कोण समकोण होता है। चौथा होता है अधिक कोण। जब कोई कोण नब्बे अंश से बड़ा हो व एक सौ अस्सी अंश से छोटा हो तो वह अधिक कोण कहलाता है। पांचवा है सरल कोण, या इसी को हम बोलते हैं ऋजु कोण। यह देखिए सीधी रेखा यानी 180 अंश का कोण बनता है परफेक्ट, उसे हम बोलते हैं सरल या ऋजु कोण। देखिए बिल्कुल सीधा एंगल बना हुआ है। अब आता है बृहत कोण या प्रत्यावर्ती कोण। ये दोनों नाम याद रखिएगा क्योंकि कई बार एग्जाम में प्रत्यावर्ती कोण पूछा गया है। तो 180 अंश से ये अधिक या बड़ा होगा व 360 अंश से यह छोटा होगा, तो इसे बृहत कोण कहेंगे। अब आता है संपूर्ण कोण। जब पूर्ण कोण बने यानी 360 डिग्री का एंगल बने उसे हम बोलते हैं संपूर्ण कोण। तो I hope कि आपको ये सारे कोण के प्रकार समझ में आए होंगे और एक बार इन्हें आप फिर से देख लीजिएगा। आगे समझते हैं। देखिए तिर्यक रेखाएं या एकांतर कोण और संगत कोण। तिर्यक रेखाएं क्या कहलाती हैं? जब दो समांतर रेखाएं, समांतर रेखा हम ऊपर समझ चुके हैं जो एक दूसरे को कभी नहीं काटती। देखिए ए बी और सी डी ये मान लीजिए समांतर रेखाएं हैं और इन पर जो एल रेखा खींची गई है वह क्या है? तिर्यक रेखा। तो इसमें हम देखिए कोण ए के बराबर किसकी माप होगी? कोण बी की, सॉरी कोण एक के बराबर माप होगी कोण पाँच की, कोण दो के बराबर होगी कोण आठ की। यहाँ पे मैंने कोणों के नाम भी लिखे हुए हैं तो आप समझने की कोशिश कीजिएगा। कोण चार बराबर होगा कोण छः और कोण तीन बराबर होगा कोण सात। तो इस प्रकार से ये कोण आपस में एक दूसरे के बराबर होते हैं। अब समझते अंतः कोण क्या है। तो देखिए यहाँ पर कोण चार व कोण पाँच एक दूसरे के अंतः कोण है और इनका योग 180 अंश होगा। देखिए कोण चार और कोण पाँच जो हैं ये एक दूसरे के क्या है? सम्मुख कोण है और इनका योग 180 अंश होगा। इसी प्रकार तीन और आठ भी एक दूसरे के सम्मुख कोण होंगे। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, एकांतर कोण समझ लेते हैं। एकांतर का सीधा अर्थ होता है एक का अंतर, यानी एक कोण के बाद दूसरे कोण का अंतर हो। अब यहाँ देखिए <clears throat> कोण तीन का एकांतर कोण क्या होगा? पाँच होगा। तीन के बाद देखिए कोण चार है तो चार को हम छोड़ देंगे क्योंकि एक का अंतर। कोण तीन का क्या हो जाएगा? पाँच। और चार का क्या हो जाएगा? आठ, एकांतर कोण। आगे है बाह्य एकांतर कोण, यानी बाहर बने समांतर कोण। अब देखिए यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कोण एक, एक का एकांतर क्या होगा? बाह्य पर उसी पोजीशन में कौन है? सात है, तो एक का एकांतर हो जाएगा सात। व कोण दो का क्या हो जाएगा? कोण छः। ये देखिए क्योंकि बाहर बने हुए हैं इसलिए इनका नाम क्या पड़ा? बाह्य एकांतर कोण। तो I hope कि ये भी आपको क्लियर हो गए होंगे। आगे बढ़ते हैं, एक और महत्वपूर्ण चीज़ समझ लेते हैं। देखिए दो कोणों के बीच का संबंध, ये वाले यहाँ से एग्जाम में पूछे जाते हैं। पूरक कोण या कोटि पूरक कोण। जब दो कोणों का योग 90 डिग्री होता है तो उन्हें हम पूरक कोण या कोटि पूरक कोण कहते हैं। जैसे एग्जाम में आपसे पूछ लिया जाए कि 60 का पूरक या कोटि पूरक क्या होगा, तो चूंकि हमें दोनों का योग टोटल कितना चाहिए? 90 चाहिए, तो जब एक 60 का है तो हम 90 में से 60 घटाएंगे तो दूसरा हमें मिल जाएगा 30, यानी इसका कोटि पूरक कितना हो जाएगा? 30 हो जाएगा। अब दूसरा है समपूरक कोण। दो कोणों का योग जब 180 अंश होता है, जैसे 60 का समपूरक क्या है, देखिए 180 अंश कुल होता है और 60 हमें एक दिया है तो दूसरा कैसे निकालेंगे? 180 में से 60 को घटा देंगे तो 120 हमें मिल जाएगा 180 का, सॉरी 60 का समपूरक। आगे समझते हैं शीर्षाभिमुख कोण। अब शीर्षाभिमुख कोण क्या कहलाते हैं, तो देखिए ये आपके सामने एक आकृति बनी हुई है, इसमें आप देखिए ए ओ डी जो कोण है वो एक शीर्षाभिमुख कोण है, किसका? बी ओ सी का। या अपन ये कह सकते हैं बी ओ सी शीर्षाभिमुख कोण है ए ओ डी का, यानी एक दूसरे के ये विपरीत जो कोण बने हुए हैं ये एक दूसरे के शीर्षाभिमुख कोण हैं। दूसरा देखिए डी ओ बी, अब डी ओ बी मतलब यहाँ पे देखिए इसके विपरीत कौन सा बना है? ए ओ सी, यानी डी ओ बी का शीर्षाभिमुख कोण क्या है? ए ओ सी। तो ये भी आपको क्लियर हुआ होगा। अब पढ़ते हैं आसन्न कोण, जिसकी एक भुजा व शीर्ष कॉमन हो। अब देखिए यहाँ पर इसमें एक ही बिंदु से दो एंगल बन रहे हैं, कौन कौन से? एक बन रहा है ओ सी बी और एक बन रहा है ओ बी ए। तो ये एक दूसरे के आसन्न कोण होंगे, ठीक है ना। आसन्न कोण मतलब एक ही बिंदु से जब दो कोण बने तो वे एक दूसरे के आसन्न कोण कहलाते हैं। अब आता है रेखीय युग्म। रेखा पर बना युग्म एक ही रेखा पर बने कोण। देखिए या तो एक ही रेखा पर बना युग्म हो या एक ही रेखा पर बने कोण, रेखीय युग्म कहलाते हैं। कैसे? जैसे यहाँ पे देखिए ओ सी बी एक क्या है, रेखीय युग्म है, किसका? अब जो इस साइड दूसरा कोण बन रहा है उसका वाई डिग्री पर जो कोण बन रहा है उसका रेखीय युग्म क्या हो जाएगा? ओ सी बी। तो I hope कि आपको ये सारी प्रॉपर्टीज़ क्लियर हुई होंगी। कल से हम इसके आगे शुरू करेंगे, तब तक के लिए जुड़े रहिए इलेक्ट्रॉनिक स्टडी के साथ। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।